दोस्तों, अगर आप भी Venkatesh Iyer को एक ताबड़तोड़ बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पंजाब और कोलकाता के बीच खेले गए जबरदस्त मुकाबले में कई युवा खिलाड़ियों ने अपने जबरदस्त खेल के प्रदर्शन से सभी प्रशंसकों का दिल जीता, लेकिन कुछ खिलाड़ी ऐसे भी रहे जिन्होंने अपने धमाकेदार प्रदर्शन से कई मोटी इनाम राशि भी जीती है, जिसके बाद तो वो सभी खिलाड़ी रातों रात मालामाल हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको कौन है वो खिलाड़ी जो रातों रात मालामाल हो चुके हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, इस साल का आईपीएल कौन सी टीम जीतेगी? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, पंजाब किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच खेले गए जबरदस्त मुकाबले में पंजाब के कप्तान Kl Rahul ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया और उनका ये फैसला काफी ज्यादा गलत साबित होता हुआ नजर आया, क्योंकि इस मुकाबले में कोलकाता के बल्लेबाजों ने शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया। बता दें, कोलकाता की ओर से सबसे जबरदस्त बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाज रहे Venkatesh Iyer, जिन्होंने इस मुकाबले में सड़सठ रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। वहीं एक बार फिर इस मुकाबले में शुभमन गिल अपनी बल्लेबाजी से सभी का दिल जीतने में पूरी तरीके से नाकामयाब रहे और सिर्फ सात रन बनाकर अर्शदीप के गेंद का शिकार हो गए। इसके बाद दोस्तों, राहुल त्रिपाठी ने जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया, लेकिन वो भी एक बहुत बड़ा स्कोर बनाने में नाकामयाब रहे और सिर्फ चौंतीस रन बनाकर पवेलियन की ओर चलते बने। वो इसके बाद कोलकाता के कप्तान ओइन मॉर्गन एक बार फिर शानदार प्रदर्शन करने में फ्लॉप रहे और सिर्फ दो रन बनाकर पवेलियन की ओर चलते बने। इसके बाद नीतीश राणा ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके इकतीस रन बनाए, वहीं दिनेश कार्तिक ग्यारह रन बना सके और आखिर में टिम सैफर्ट और सुनील नारायण साथ में पांच रन का ही योगदान दे सके और पंजाब के सामने एक सौ छाछठ रनों का लक्ष्य रख सके। दोस्तों, एक सौ छाछठ रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी पंजाब के खिलाड़ियों की ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करी। बता दें, इस मुकाबले में पंजाब की ओर से Kl Rahul ने सड़सठ रनों का अहम योगदान दिया, वहीं मयंक अग्रवाल ने चालीस रनों का योगदान दिया और इस मुकाबले में निकोलस पूरन और एडन मार्करम शानदार प्रदर्शन करने में पूरी तरीके से नाकामयाब रहे और अंत में Shahrukh खान ने ताबड़तोड़ अंदाज में बाईस रन बनाकर अपनी टीम को शानदार जीत हासिल कराई। दोस्तों, इस मुकाबले में Venkatesh Iyer ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए कोलकाता की टीम को एक मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा करने की कोशिश की। Venkatesh Iyer एकमात्र ऐसे खिलाड़ी थे जिन्होंने इस मुकाबले में कोलकाता की ओर से हर एक विभाग में शानदार प्रदर्शन करने में कोई कमी नहीं छोड़ी। उन्होंने बल्लेबाजी से लेकर गेंदबाजी और इतना ही नहीं, क्षेत्र रक्षण में भी उन्होंने इतना शानदार प्रदर्शन करके दिखाया, जिसके बाद उन्हें मुकाबले के बाद ड्रीम इलेवन गेम चेंजर बनने के अवार्ड से नवाजा गया। और इतना ही नहीं, उन्हें इस जबरदस्त खिताब के लिए दो लाख रुपए की भी इनाम राशि दी गई, जिसके बाद तो Venkatesh Iyer रातों रात मालामाल हो चुके हैं। इसके बाद दोस्तों, नीतीश राणा ने पहली पारी में विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए एक लाख रुपए की मोटी इनाम राशि अपने नाम की और वहीं इस मुकाबले में पंजाब की ओर से अंत में जबरदस्त बल्लेबाजी करके Shahrukh खान ने super striker of the match का खिताब अपने नाम किया और उन्हें इस जबरदस्त खिताब के लिए दो लाख रुपए से नवाजा गया। दोस्तों, इन सभी युवा खिलाड़ियों को इतनी मोटी इनाम राशि मिलने के बाद तो ये कहना गलत नहीं होगा कि इन सभी खिलाड़ियों ने अपने दमदार प्रदर्शन से अपना और अपने परिवार का खूब नाम रोशन किया है और इतनी मोटी इनाम राशि जीतने के बाद तो ये खिलाड़ी अब रातों रात मालामाल हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, Venkatesh Iyer जैसे ताबड़तोड़ बल्लेबाज को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम का सदस्य बनाना चाहिए या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।